हलो दोस्तों नमस्कार कैसे हो आप देख रहें अपना यूटूब चनल ओपेक एगरिकल्चर ओनलाइन मैं हूँ प्रलाश सर्मा दोस्तों आज आपके लिए में एगरिकल्चर के लिए बहुत बड़ी अपडेट लेके आए हूँ जिस भी विदारती का सेलेक्शन एगरिकल् लगे और फिलीज लाइक सब्सक्राइब करना ना भूले क्योंकि आग अगर आप अगर सब्सक्राइब लाइक करते हो तो हमें परमोट मिलता हैं जिसे हम आपके लिए ने नियूज या आपको लिए क्युसेंस एग्जाम से लिटर क्यूसेंन हो लेके आते हैं जिसे हमें परमोट मिलता है तो दोस्तों अपुन टाइम वेस्ट ने करते हुए आज की जो नूज है वो है कि इंतिजार हुआ कतम हाइक ने जारी किया आदेज करसी प्रेक्स अथारा सो बतीस पदों पर नुगति दी जाए जो भी दोस्तों जो अथारा सो बतीस पदों की जो करसी कुछ गड़वर्ती सीटों के लेकर कि उनको जोनिंग दी जारी लेकिन सीटें नहीं बढ़ाई जारी तो इसको लेकर रोक लगा दी लेकिन अब क्या क्या जो वर्तवान समय में जो राजता में यह जो टिड़ी आकरमेंट हो रहा है जो एक टिड़ी दल आ रहे हैं उनसे जो पसलों का नुक्सान हो रहा है उसको देखते हुए रास्तान हाई कोट नहीं यह आदेज जारी किया गया है जो भी कि एक्रिकल्चर सुप्रोवाइजर अठास बतीस पर हैं उन पर जल्द जल्द नूक्ति दी जाए तो दोस्तों आज मैं इस वीडियो में यह इसमें यह लिखा गया है कि टिड़ी हमले को देखते हुए हाई कोट ने रो कटाई अठास बतीस कर्शी परेक्शों के टोके निर्देश दिया तो मैं आज आपको पूरा पढ़के बता देता हूँ कि मैं कि क्या क्या लिखा हुआ है देखे दोस्त इसमें लिखा हुआ है कि रास्तान हाई कोट के ने परदेश में टीडी की हमले को देखते हुए 1832 कर्शी परेक्सों के पदों पर सर्थ निक्ति देने के निर्देश दिये हैं यहें निक्तिया कोट में विचारा दीन याचिका करता हो के अंतिम निर्दे के अदिन रहेगी और इसका उल्ले के निक्ति पत्र में किया जाएगा यानि की रास्तान हाई कोट निये कहा कि जो बड़ता में टीडी हमले को देखते हुए जो 1832 कर्शी परेक्सिप पद है उन पर निक्ति दी जाए और जो यह निक्तिया जो होगी वो जब जो अभी कोट में याचिका चल ली थी अब तब तक उनका अंतिम निर्दे नहीं आ छाइब याचिका में याज राजय सरकार की और से निक्तियों पर लगी रोग को घटाने के लिए प्रातना पत्र को निस्टारिद करते हुए यह कहा कि टीडी हमले को देखते हुए यह समय की जरूरत है कि कर्सी परेक्सों की निक्तियों अनि जो याचिका करता है उनकी याचिकारता में जो राजे सरकाय की जो नुक्तिया है उन पर जो रोक लगाई थी उनको हटाने के लिए और यह खा गया कि वरतान समय में जो टिड़ी हमला है उनको देखते हुए अभी फिलाल में एक जो कर्षिप परेखसक है उनकी जुरुत कर्ष परेखसों को नुक्तियों देने पर रोक लगा है थी कि जो इनकी स्प्ड़वाद लेकिंसि ती उनको अक्टूपर 2018 को इनकी जो वकेंसिप नुक्तियों को रोक लगा दी ती याचिका करता हों में कहा गया कि राज्चे एक सरकान कर्सी प्रावदानों को लागू नहीं किया जिससे इस एरिया में रहने वाले लोगों को कम पदोपन निक्ता मिलेगी यानि कि यह जो वेकेंसी आई थी इसमें आगते जो टीएसपी एरिया को सामिल किया गया लेकिन इनकी जो सीटे थी उनको नहीं बढ़ा गया इसलिए जो कम सीटे थी उन्हीं पर उनको जोनी दी जाएगी महा दिखते हैं एम एस सिंग्विन ने रोग हटाने का प्रातना पत लिखा था कि अभी वर्ताम टीडी हमने को संक्रों देखते हुए जो भी करशी परेक्स है उनको निकती दी जानी बहुत जुरूरी है पूरो में कोट ने जब रोकर लगाई तब तक चैनी तबीरतों के दस्तावेश सत्यापनाकार्य पूर्ण हो चुका सिंग्विन ने कह कि यदि यॉची का अंतिम तौर पर सिर्कार कर लिए जाते हैं तो सरकार टेओर के लिए पद बढ़ाएगी यानि की अगर जो यसिडी लग रही उनको अंतुर पर सिर्कार कर लिया जाता है और चाहेश्य का उल्य किया जाए कि हैं याचिका के अंतिम नीन्ने के अध CAP मिला कि हैं कि आपके अभी जोन दे दी जाएगी और आपके जो जोन लेटर होगा उसमें यह लिखा रहेगा कि जितने याची का यह लग रही है जब तक उनका अंतिम नहीं नहीं आ जाता तब आपकी जो भी यह नुक्तियां हैं उसके विच्छा देन रहेगी अगर उनकी जो याची करता है अंतिम रूपर सिर्कार कर ले जाती है जो टीएसपी एरिया की सीटे हैं उनको बढ़ा दिया जाएगा और जो भी जो विद्धार्द वेटिंग में उनका सेलेक्श जजदिंग क्या माना आप तो पांच दिन मांगे चलो क्योंकि अभी वर्तवां में टिड़ी जो हमले हो रहे हैं उसको देखते हैं अगले पांच दिन में आपको जोनिंग दे दी जाएगी तो दोस्तों यह थी आपके लिए बहुत अची ख़़र दोस्तों अगर आपको 32 करसी प्रेक्सों की निक्ति से रोक यानि कि जो इस पर जो रोक लगी थी उसका साथ मेने हो चुके थे यानि साथ मेने बाद 1832 जो पते उन पर उनसे जो रोक खटा दी गई है आगे पड़ता है कि टिड़ी हमले के मद्द नजर सरकार ने मांगी ती राक यानि गवर्में कोट ने बड़ी रहा दी कोट ने करीब साथ मास करसी प्रेक्सों की निक्ति पर लगी रोक बुदवार को उठा दी गई है अब उनकी निक्तिया का रास्ता साप हो गया है हालांकि कोट ने का कि बहुशे में याची का करता का तरक सिकार हुआ तो उस समय उनने नुक्सान हो इसके लिए सरकार पर बढ़ाएगी पद बढ़ाएगी मामले के अनुसरा रास्तान अधिनास कमचारी चैन बॉर्डरिंग करसी प्रेक्सों के अठास बटीस पड़ों के लिए 25 में 2018 को आई दिन मांगे थे इन में 243 पद टीसपी चैतर के लिए निर्दारी थे इससे प एक्टूबर 2019 को हाई कोटें निक्तियों पर रो कर लगा दी थी तो दोस्तों आपको ये फोटो में आप ये देख सेकते हो कि इन में ये जो टीड़ी डेल हैं उनको देखते हो ये सब कुछ से रास्तान सरकार ने हाई कोट से यह प्रातना की थी कि इन टीड़ी हमला को दे देखते हों जो भी सप्रोवाजर हैं करसी सप्रोवाजर रहें उनको निक्ति दे दिय जाए मैं आपकी जो यह अच्या करता है चलिए उनके वीचा दीन रहेगी जब तक उनका अंत्यम निक्ट निक ने नहीं आए था दोस्तों यह हैं देनिक बासकर की निउस और पहले व अगले वीडियो में धन्यवाद, ठैंक्यू